वल्कम मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं टुड़ेइज न्यूज जहां होता है इंटर्टेइन्मेंट की दुनिया से डालिक कनेक्शन आपको बता दे कि बॉलिवुड आक्टर रनवीर सिंग की मच अविटेट तर्म सरकस की शूटिंग शुड़ हो चुकी है इसी दौरान रनवीर सिंग ने इंस्टाग्राम पर रोहिशित्टी के साथ एक तस्वीर शेयर की है या तस्वीर उनकी अपकमिंग फिल्म सरकस के सेट की है इस तस्वीर को शेयर करते वे उन्हें ने संकेत दिया है कि साल 2018 में आई उनकी फिल्म सिंभा का सीक्वल सिंभा 2 भी आ सकता है आपको बता दें कि इस तस्वीर में रोहिशेटी हाथ में वौकी टॉकी लेकर एक ठेले के सहारी जुक कर खड़े हैं वह फिल्म सरकस की डारेक्टर भी हैं तस्वीर में देखा जा सकता है कि रनवीर सिंभ फणी अंदाज में एक हाथ और एक पैर उपर उठा कर तिर्चे खड़े हैं वह रोहिशेटी की तरफ देखकर हस रहे हैं जबकि रोहिशेटी अपने काम में बिजी हैं इस तस्वीर में रनवीर सिंग ने पफल रंग की धीरी टीशिट के साथ हलके रंग की पैंट और सफीर जूटे पहने हुए हैं रनवीर ने इस तस्वीर के कैप्शन में लिखा सरकस के सेट पे सिंभा 2 की फिल्डिंग इसके साथ ही उन्होंने हैश्टेग बिहाइंड थे सीन और टू इयर्स ओफ सिंभा लिका तम सिंभा साल 2018 में 28 देसंबर को डिलीज हुई थी या उस साल की आखरी फिल्म थी जो सूपर हिट साबिट हुई थी वैसे इस फिल्म में रनवीर सिंग के साथ सारा अलिखान नजर आई थी सिंभा फिल्म को रोहे शिटी ने ही डायरेक्ट किया है सिंभा के दो साल पूरे होने पर रनवीर सिंग ने अपने इंस्टागाम पोस्ट पर एक क्लिप शेयर की थी जिसमें फिल्म का टाइटल ट्रैक और उनका धासु एक्षन दिखाया गया रनवीर सिंग ने इस पोस्ट को शेयर करते हुए लिखा आया पुलिस मेरे हार्ट कोर कमर्शियल सिनेमा के दो साथ यह बॉक्स ओफिस की किंग रही और सिर्फ बॉस्मैन रोहेशेटी एक ही तो है अपनी टीम में शामल करने के लिए धन्यवाद बॉस्ट मैं आप पर गर्फ करता हूँ कि आप ने मुझे सिखाया और बहतरी इन फिल्म में दी Thank you so much, keep watching for more entertainment news and update.